नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, हम आपके लिए ITI sewing technology की सीरीज़ लेकर आए हैं, जिसमें आपको ITI sewing technology के सभी चैप्टर्स से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम औद्योगिक सिलाई मशीनों के प्रकार चैप्टर से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ले रहे हैं। बाकी चैप्टर्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं।
पहला प्रश्न है, ओवरलॉक मशीन में एक से मी सिलाई में कितना धागा खर्च होता है? इसके ऑप्शन है अ पाँच से मी, बी बीस से मी, सी दस से मी, डी पंद्रह से मी। इसका सही उत्तर है बीस से मी। अगला प्रश्न है, ओवरलॉक मशीन में अधिक से अधिक कितने धागों के कोन से चल सकती है? इसके ऑप्शन है अ दो कोन, बी तीन कोन, सी पाँच कोन, डी छह कोन। इसका सही उत्तर है पाँच कोन। अगला प्रश्न है, शीघ्रता से कपड़ों की टर्निंग किस साधन से होगी? इसके ऑप्शन है अ प्रेस द्वारा, बी मार्कर से निशान उठाने से, सी नाखून से क्रीज डालकर, डी इसके ऑप्शन है अ और बी दोनों। इसका सही उत्तर है प्रेस द्वारा। अगला प्रश्न है, मशीन पर कार्य करते समय शारीरिक संतुलन ठीक रखने के लिए क्या प्रयोग करेंगे? इसके ऑप्शन है अ कद के बराबर स्टूल, बी प्रकाश ठीक लेने से, सी सुई कपड़े के बराबर, डी प्रेसिंग स्टैंड पास में रखकर। इसका सही उत्तर है प्रकाश ठीक लेने से। अगला प्रश्न है, स्पूल पिन में धागा उलझने पर उसे टूटने से रोकने के लिए क्या किया जाए? इसके ऑप्शन है अ धागा सिस्टम चेक करना, बी थालियां चेक करना, सी नथ में धागा डालना, डी धागे की क्वालिटी चेक करना। इसका सही उत्तर है थालियां चेक करना। अगला प्रश्न है, मशीन का भारी चलने का क्या कारण है? इसके ऑप्शन है अ धागा सिस्टम के अनुसार नहीं चलाना, बी माल टाइट होना, सी माल खराब होना, डी सुई का मोटा होना। इसका सही उत्तर है माल टाइट होना। अगला प्रश्न है, बॉबिन केस का धागा न टूटने का क्या कारण है? इसके ऑप्शन है अ स्टिच रेगुलेटर कसा होना, बी दांतों की ऊंचाई ठीक न होना, सी धागे की गति असंतुलित, डी बॉबिन अधिक भरा होना। इसका सही उत्तर है बॉबिन अधिक भरा होना। अगला प्रश्न है, सुई बार बार कपड़ा खींचती है, क्या कारण है?
इसके ऑप्शन है अ नथ में धागा न डाला हो, बी सुई की नोक खराब होना, सी स्पूल पिन में धागा उलझना, डी प्रेशर फुट का दबाव अधिक होना। इसका सही उत्तर है सुई की नोक खराब होना। अगला प्रश्न है, मशीन का काम करते हुए बार बार रुक जाने का क्या कारण है? इसके ऑप्शन है अ मशीन की देखभाल न होना, बी बिना श्रिंक का कपड़ा सिलना, सी धागा ठीक से न पिरोना, डी नीडल प्लेट व नीडल का छिद्र ठीक न मिलना। इसका सही उत्तर है मशीन की देखभाल न होना। अगला प्रश्न है, सुई, धागा, कपड़े का मेल एक जैसा न होने पर क्या हानि होगी? इसके ऑप्शन है अ कपड़ा इकट्ठा होगा, बी धागा टूटेगा, सी सिलाई ठीक नहीं लगेगी, डी उक्त सभी कारण होंगे। इसका सही उत्तर है उक्त सभी कारण होंगे। अगला प्रश्न है, ओवरलॉकिंग मशीन का आविष्कार कब हुआ था? इसके ऑप्शन है अ एक हज़ार आठ सौ इक्यासी में, सी एक हज़ार आठ सौ नब्बे में, बी एक हज़ार आठ सौ उनासी में, डी एक हज़ार आठ सौ बहत्तर में। इसका सही उत्तर है एक हज़ार आठ सौ इक्यासी में। अगला प्रश्न है, मशीन सिलाई में गुच्छे क्यों देती है? इसके ऑप्शन है अ धागा गांठ वाला हो, बी धागे की गति तेज हो, सी थालियों में धागा न डाला हो, डी दांतों में कचरा भरा हो। इसका सही उत्तर है थालियों में धागा न डाला हो। अगला प्रश्न है, शटल में धागा जाते ही टूट जाता है, क्या कारण है? इसके ऑप्शन है अ शटल का पुराना होना, सी पत्ती अधिक कसी होना, बी पत्ती का कटना, डी पुर्जों में ग्रीस होना। इसका सही उत्तर है शटल का पुराना होना। अगला प्रश्न है, सिलाई में बार बार टाका छूटना क्यों होता है? इसके ऑप्शन है अ सुई का ऊंचा फिट होना, बी धागा अधिक मोटा होना, सी सिस्टम में धागा उलझना, डी ऊपर नीचे का धागा एक ही क्वालिटी का न होना। इसका सही उत्तर है सुई का ऊंचा फिट होना। अगला प्रश्न है, ओवरलॉक मशीन की स्पीड कंट्रोल की प्रैक्टिस करने का तरीका क्या है? इसके ऑप्शन है अ कपड़ों पर मशीन चलाकर, बी कागज की पट्टियों पर मशीन प्रैक्टिस, सी प्रकाश की ठीक दिशा, डी स्टूल की ऊंचाई ठीक लेना। इसका सही उत्तर है कागज की पट्टियों पर मशीन प्रैक्टिस।
अगला प्रश्न है, आधुनिक लॉकस्टिच सिलाई मशीन का आविष्कार कब हुआ? इसके ऑप्शन है अ एक हजार आठ सौ सात, सी एक हजार आठ सौ चौहत्तर, बी एक हजार आठ सौ चौदह, डी एक हजार सात सौ नब्बे। इसका सही उत्तर है एक हजार आठ सौ चौदह।
दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें ताकि उन्हें भी इसका फायदा मिल सके। और दोस्तों इस वीडियो को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल या फिर सुझाव है या फिर आपको किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो नीचे हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। धन्यवाद।